How to use Shareit application in 2021। तो 2021 में यहाँ पर Share it application को किस तरीके से यूज़ करना है यही मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली यहाँ पर जो Share it है ये एक बेस्ट फाइल मैनेजर एप्लीकेशन है, I mean file app file sharing application है। और अगर आपके पास एंड्रॉयड है और एंड्रॉयड के लिए अगर आप कोई बेस्ट एप्लीकेशन सर्च कर रहे हैं for transferring file to mobile to mobile, then this is the best application for you guys, because Android में यही एप्लीकेशन बहुत ही ज़्यादा फेमस है और ग्लोबली बेसिस पे Share it application को कई सारे यूज़र्स यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अभी प्रॉब्लम ये हुआ है कि जो Share it application है इसे प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया गया है। यस, तो अगर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे मैं आपको पहले जाके दिखा देता हूँ प्ले स्टोर पर जाके। तो प्ले स्टोर पर जाके अगर आप Share it application search करेंगे तो वहाँ पर आपको कोई भी ऐसा Share it का ऑफिशियल एप्लीकेशन शो नहीं करेगा। उसके बदले में आपको कई सारे ऐसे लोकल्स डुप्लीकेट्स एप्लीकेशन शो करेंगे जो आपको Share it की तरह लोगों आपको दिखा देखने को मिले, लेकिन रियल वाला Share it application आपको कहीं पर भी ऐप देखने को नहीं मिलेगा। तो ऐसे में सबसे पहले Share it application को यूज़ करने से पहले आप इस Share it application को कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि अगर आप Share it application को यूज़ करना चाहते हैं in 2021 then you can use it, but before you can download it. तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको Share it application का जो डाउनलोडिंग प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको पहले Share it application को यूज़ किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आपको दोनों प्रोसेस समझ में आएगा। अब यहाँ पर मैं Share it application के लिए यहाँ पर लेफ़्ट वाले मोबाइल टू राइट वाले मोबाइल में इस फाइल कोई भी फाइल्स को ट्रांसफ़र करूँगा, चाहे वो फ़ोटो हो, वीडियो हो या तो एप्लीकेशन हो। तो सबसे पहले ट्रांसफ़र करने से पहले आपको दोनों को एक दूसरे से कनेक्ट करना होगा। तो कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि कौन से मोबाइल से आप कौन से मोबाइल में फ़ाइल्स को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो मेरे केसेस में यहाँ पे जो लेफ़्ट वाला मोबाइल है, ये लेफ़्ट वाले मोबाइल टू मैं राइट वाले मोबाइल में फ़ाइल्स को ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं सेंड ऑप्शन चूज़ करूँगा और इसमें मैं रिसीव ऑप्शन चूज़ करूँगा। तो इसके लिए मैं जाऊँगा यहाँ पे टॉप साइड में आपको दिख जाएगा सेंड ऑप्शन, इस पर आपको टैप करना है। एंड इस मोबाइल में आप रिसीव करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं, मैं रिसीव ऑप्शन चूज़ कर लूँगा लाइक this. अब उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले डिसाइड करने के आपको क्या ट्रांसफ़र करना है। तो लेट्स मैं पहले यहाँ पे ट्रांसफ़र करूँगा एक एप्लीकेशन। तो मैं एप्लीकेशन का ऑप्शन में यहाँ पे आप फाइल्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वीडियोस ट्रांसफ़र कर सकते हैं, application, photos, musics and many more you can just transfer from here. तो यहाँ पर सबसे पहले मैं जाऊँगा और यहाँ पर जो एप्लीकेशन है उसे ट्रांसफ़र करूँगा। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं एप्लीकेशन चूज़ कर लेता हूँ। जो भी एप्लीकेशन को आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं आपको इस तरीके से उस पर टैप कर लेना है। तो यहाँ पर मैं दो एप्लीकेशन चूज़ किया। जैसे आप एप्लीकेशन को चूज़ करेंगे यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर का टिक देखने को मिल जाएगा। That means this both application have selected. So इसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्टेड एप्लीकेशन मिल जाएंगे। डायरेक्टली आपको सेंड ऑप्शन पर टैप करना है लाइक दिस। एंड उसके बाद ये जो ऑप्शन इनेबल करने के लिए आप कह रहा है आपको उस ऑप्शन को यहाँ से इनेबल कर देना है just like this. And then इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे आपको टैप करना है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर करने के बाद ही आपको यहाँ पे जाना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको क्यू आर कोड दिखेगा। तो यहाँ पर आप दो तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। या तो आप डायरेक्टली जैसे आप यहाँ पे डिस्कवरेबल करेंगे तो लेफ्ट वाले मोबाइल में जिससे आप सेंड करना चाहते हो उसमें आपको इस मोबाइल का नाम दिख जाएगा। जैसे कि यहाँ पर ये मोबाइल का नाम है six two five C and now six two five C as you can see. आप डायरेक्टली चाहते हो इस पर टैप करके कनेक्ट कर सकते हैं, कनेक्ट हो जाएगा। अदरवाइज आप क्यू आर कोड की हेल्प से भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि एकदम ईजी सा प्रोसेस है डिवाइस को कनेक्ट करने का। तो लेट्स मैं देखता हूँ कि कौन सा यहाँ पे वर्क करता है। तो यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोनों में से समटाइम्स कोई भी एक वर्क नहीं करता है, तो लेट्स मैं चूज़ कर लेता हूँ क्यू आर कोड वाला ऑप्शन। तो क्यू आर कोड के थ्रू आप इसको इजीली यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि आपका क्यू आर कोड एकदम सेम वे में कनेक्टेड हो like this as you can see. तो बस आपको डिवाइस को एक ही बार कनेक्ट करना है, बार बार आपको कनेक्ट नहीं करना है। और जो क्यू आर कोड का जो ऑप्शन है वो एक तरीके से बेस्ट है ट्रांसफरिंग करने के लिए। और इस क्यू आर कोड के थ्रू क्या है कि फिर आपका जो कनेक्शन है वो एक तरीके से बीच में ब्रेक नहीं होता है। तो ये थोड़ा ज़्यादा बेटर है as compare to this. So now as you can see यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर ट्रांसफरिंग होना स्टार्ट हो गया है as you can see that. So it's completely easiest and simplest way to transfer file and to use Shareit application. ये जो टॉपिक था स्पेशली फॉर मैं बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूँ, बिकॉज जो बिगिनर्स है जो फर्स्ट टाइम Shareit एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं तो उन्हें स्टार्टिंग टाइम में प्रॉब्लम हो गई कि Shareit एप्लीकेशन के थ्रू आप फाइल्स को किस तरीके से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो best way to use Shareit application this is the way. उसके बाद यहाँ पर अगर आपको फिर से, अभी तो हमने एप्लीकेशन को ट्रांसफ़र किया, अभी अगर आपको चाहे तो वीडियो को ट्रांसफ़र करना है तो फिर से आपको यहाँ पर जाना है। अब यहाँ पर लेकिन डिवाइस को आपको एक ही बार कनेक्ट करना है, बार बार कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक बार फिर आपको अभी अगर एप्लीकेशन के बाद अगर आपको कोई वीडियो या ऐप फोटो ट्रांसफ़र करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे सेंड फाइल्स के ऑप्शन पे टैप करना है। एंड उसके बाद उस कैटेगरी में जाना है जिसे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। जैसे कि मेरे केसेस में मैं वीडियो ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ तो मैं वीडियो के ऑप्शन में जाऊँगा। उसके बाद यहाँ पर आपको वीडियो चूज़ कर लेना है जिसको भी आप जिसको भी मतलब आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वो एक वीडियो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। तो लेट्स से जिसको भी आप चूज़ करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पे इस तरीके से टैप कर देना है और टैप करने के बाद फिर से आपको सेंड फाइल पे टैप कर देना है। और उसके बाद ये डायरेक्टली विदाउट कनेक्टिंग ऑटोमेटिकली यहाँ पर शेयर होना स्टार्ट हो जाएगा Shareit एप्लीकेशन के through. As you can see video यहाँ पर शेयर हो रहा है लाइक दिस।
As you can see that. तो फिलहाल अभी मैं मेरे केसेस में इस वीडियो को मैं शेयर नहीं करना चाहता, तो इसको मैं कैंसिल कर दूंगा बिकॉज ये वीडियो है ऑलरेडी मेरे पास। तो कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरीके से टैप कर देना, कैंसिलेशन हो जाएगा। अगर आपको फिर फ़ोटो ट्रांसफ़र करना है तो फिर से आपको सेंड फाइल के ऑप्शन पे जाना है और अभी आपको फ़ोटो के कैटेगरी में जाना है बिकॉज हम फ़ोटो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे फ़ोटो चूज़ कर लेना है जिससे भी आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, लाइक दिस. एंड देन उसके बाद यहाँ पर सिलेक्टेड मिल जाएगा, आपको सेंड पे टैप कर देना है। And now as you can see पूरा का पूरा फोटो इंस्टेंटली ट्रांसफर हो गया बिकॉज फोटो का साइज़ बहुत ही ज़्यादा कम होता है। फाइनली अब ये आई होप आप समझ गए कि आपको किस तरीके से Shareit एप्लीकेशन को यूज़ करना है इन 2021, बिकॉज एकदम ईजी सा ये एप्लीकेशन है। इसका user interface as compare to other file transferring application बहुत ही ज़्यादा ईजी और एकदम सिंपल है। अब यहाँ पर सेकंड स्टेप है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि Shareit एप्लीकेशन को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, बिकॉज यहाँ पर जो प्ले स्टोर है वहाँ पर तो आपको Shareit एप्लीकेशन नहीं मिल रहेगा, राइट, बिकॉज प्ले स्टोर से वहाँ पर रिमूव हो गया है वो, लेकिन वो इंडिया में बैन नहीं हुआ है, सिर्फ प्ले स्टोर से रिमूव हुआ है। तो अगर आप फिर भी उसे आप डाउनलोड करना चाहते हो तो जो स्टेप मैं आपको बताऊंगा वहाँ से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, बिकॉज मैंने भी वही स्टेप को अप्लाई करता हूँ अगर मुझे Shareit एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो। तो सिंपल जाना है आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम में जाने के बाद आपको डायरेक्टली जाना है गूगल डॉट कॉम पे और यहाँ पर आपको सर्च में टाइप करना है Shareit download for Android. Same आपको एज इज इट सर्च करना है Shareit download for Android. जैसे आप सर्च करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको एक वेबसाइट शो होगी, as you can see Softonic dot com. ये जो वेबसाइट है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और इस पर आपको वो सारे एप्लीकेशन अवेलेबल मिलेंगे जो आपको गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं मिलते हैं। और इवन मैं, मैं भी जो मेरे मोबाइल में जो रियल वाला ऑफिशियल Shareit एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ वो भी मैं इसी वेबसाइट से मैंने उससे डाउनलोड किया है और इस पर आपको मोस्ट बेसिकली सारे एप्लीकेशन अवेलेबल मिल जाएंगे जो प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है। तो डायरेक्टली आपको यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा Shareit application for download. Directly आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पर आपको Shareit का जो लेटेस्ट वर्जन वाला जो एप्लीकेशन है वो आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा। अगर आपको Shareit का ओल्डर कोई भी एप्लीकेशन वर्जन डाउनलोड करना है तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे ऐसे एप्लीकेशन, अ, Shareit के जो ओल्डर वर्जन है वो भी आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप अपने लैपटॉप एंड पीसी में Shareit एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तीनों वर्जन में अवेलेबल है, विंडोज़ के लिए, मैक के लिए और आईफोन के लिए, एज यू कैन सी और पीसी। बट फिलहाल अभी हम लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे हम टैप कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको जस्ट पाँच से दस सेकेंड तक वेट करना है, ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको फ्री एपीके पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे टैप करना है। है now you just need to wait over here.
यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन पॉपअप आएगा, यहाँ पर आपको करेगी this will harm for you, but it's okay, normal है। तो आपको डायरेक्टली इस पर टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर जो Shareit एप्लीकेशन है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। As you can see seventy three M B का ये फाइल है। ऑब्वियसली बात है because Shareit एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा फाइल ट्रांसफरिंग का क्वालिटी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है, तो ऑब्वियसली बात है इसका साइज़ ज़्यादा होना डिजर्व करता है। सो फाइनली जो Shareit एप्लीकेशन है डाउनलोड हो गया है। जस्ट आपको इस पर टैप करना है इंस्टॉलेशन के लिए, लाइक दिस। सो यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट आपको इंस्टॉल के ऑप्शन पर टैप करना है। And now as you can see जो एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल्ड हो गया है, app installed and then done पे टैप कर लेता हूँ। जो यहाँ पर बेसिकली मैंने जो Shareit एप्लीकेशन है वो ऑलरेडी मेरे मोबाइल में आ, मैंने इंस्टॉल किया था, तो यहाँ पर फिर भी इंस्टॉल या मीन्स ये Shareit एप्लीकेशन का जो लेटेस्ट वर्जन है वो यहाँ पर अपडेट हो गया होगा। That's is all about. So as you can see, so overall मतलब कहने का मतलब ये है, तो मैंने आपको यहाँ पे दोनों स्टेप बताया, लाइक फर्स्ट ऑल की Shareit एप्लीकेशन को किस तरीके से यूज़ करना है 2021 में, और सेकंड Shareit एप्लीकेशन को कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे डाउनलोड करना है अपने एंड्रॉयड मोबाइल में, बिकॉज वो प्ले स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। So you guys are learn this both of thing. So if you have any question relevant to that, then you can ask me in comment section and I'll definitely gonna reply to you. Thank you and have a good day. Keep safe, keep stay away.